अजे देवगण की बेस्ट मुवीज जुनोंने 100 करोड रुपे का आखड़ा पार किया था नमबर वन ताना जी ये अजे देवगण की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म है इस फिल्म ने 280 करोड रुपे का कलेक्शन किया था जिसके कारण ये फिल्म बॉलिवड की टॉप 10 फिल्मों में शामिल है 2017 में रिलीज हुई इस फिल्म ने 205 करोड रुपे का कलेक्शन किया था ये फिल्म सूपर हिट रही थी और ये अजे देवगण की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म बनी थी और साथ में 200 करोड रुपे पार करने वाली आजे देवगण की पहली फिल्म है रूइथ शिटि की इस मल्टी स्टारर फिल्म ने 102 करोड रुपे का कलेक्शन किया था फिल्म में अजे देवगण और अभिशेक बच्चन में इन रोल में थे 2018 में आई अजेद देवगण और इलियाना डिक्रूस की इस फिल्म ने 101 करोड रुपए का कलेक्शन किया था और ये फिल्म एक इंकम टेक्स ओफिसर की लाइफ पर बेश्ड है और अजेद देवगण की इस फिल्म ने 101 करोड रुपए की कमाई की थी हाला कि ये फिल्म एवरेश साबित हुई थी क्योंकि इस फिल्म का बजट काफी जादा था और ये उस लेवल की कमाई नहीं कर पाई थी